नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन। आप नेशनल इंटरनेशनल अफेयर के क्वेश्चन भी कह सकते हैं। तो आने वाले पीजीटी के exam में, ALLIED SERVICES के exam में, एचएस का exam और कोई भी आने वाला exam है वहाँ पर डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी और जैसे कि पहले भी जो है वो मिलती रहेगी। तो क्वेश्चन नंबर वन से जो है वो डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। बोलते हैं recently who among the following receive Bharat Ratna. तो बोलते हैं कि हाल ही में किसे भारत रत्न पुरस्कार जो है वो दिया गया है। तो भारत रत्न से अभी किसे सम्मानित किया गया है, ये किया गया है कर्पूरी ठाकुर को। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। अब कर्पूरी ठाकुर कौन थे जिन्हें ये भारत रत्न अवार्ड जो है वो मिला है? अक्सर जब भी भारत रत्न अवार्ड दिए गए होते हैं आपने नाम कहीं ना कहीं पर सुने होते हैं, परंतु कर्पूरी ठाकुर जो है इनको भारत रत्न अवार्ड दिया गया है, मरणोपरांत इनको दिया गया है। और ये जो था ना ये बिहार के चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे किसी टाइम, ये आपने ध्यान रखना है। ये चीफ मिनिस्टर बने थे बिहार के दो बार, और पहली बार जब ये चीफ मिनिस्टर बने थे तो दिसंबर 1970 से लेकर 1971 के बीच में जो था बने थे, और उस टाइम ये भारतीय क्रांति दल से जो था वो मुख्यमंत्री बने थे। और उसके बाद फिर से इलेक्शन हुआ दिसंबर 1977 में। दिसंबर 1977 में ये फिर से मुख्यमंत्री बनते हैं और 1979 तक जो है वो वहाँ के मुख्यमंत्री रहते हैं। और जनता पार्टी से जो है ये इस बार मुख्यमंत्री जो है वो बनते हैं। इन्हें जननायक भी कहा जाता था। जननायक का मतलब क्या हुआ, पीपल लीडर ऑफ पीपल्स या फिर पीपल्स लीडर आप कह सकते हैं। जो लोगों के नायक हैं उनको जननायक कह दिया गया। और इनके कार्यकाल के दौरान जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ हुई ना वो हुई मुंगेरी लाल कमीशन। ये मुंगेरी लाल कमीशन जो है वो इम्पोर्टेंट है, ये आपने ध्यान रखना है। मुंगेरी लाल कमीशन जो था वो 1977 की ये बात है कि इस कमीशन की रिपोर्ट जो था वो सबमिट की गई थी। और इसमें क्या कहा गया था, जो बैकवर्ड क्लासेस है ना उनको रिक्लासीफाई किया जाए और उनको एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस जो है वो कहा जाए, ये कहा गया था। और बैकवर्ड क्लासेस भी कहा जाए, परंतु जो बहुत ज़्यादा बैकवर्ड है उनको एक्सट्रीमली बैकवर्ड और फिर बैकवर्ड क्लासेस, इस तरह से जो है वो कहा गया था। रिपोर्ट को इम्प्लीमेंट किया गया 1978 में और यहाँ से क्या हुआ, यहाँ से 26%, 26% रिजर्वेशन जो था वो मिला गवर्नमेंट सर्विसेज में। बिहार में ये रिजर्वेशन जो था वो फिर मिला था। और 19 उसके बाद तो मंडल कमीशन भी आ, आया था। मंडल कमीशन में रिजर्वेशन की बात की गई तो 27% रिजर्वेशन जो था वो मंडल कमीशन में रिकमेंड था। ठीक है, तो इस कमीशन का था 26%, ये भी आपने ध्यान रखना है। मुंगेरी लाल कमीशन था 1977 में इसने रिपोर्ट सबमिट की थी और इम्प्लीमेंट किस तरह से हुआ, ये 1978 में इम्प्लीमेंट हुआ जाकर। उसके बाद मंडल कमीशन तो अलग था, फिर वो तो आपको पता ही है, मंडल कमीशन आपने पॉलिटी में पढ़ रखा है। मंडल कमीशन से जो था वो 27% रिजर्वेशन जो था वो ओबीसी क्लासेस को जो था वो अदर बैकवर्ड क्लासेस को जो था वो मिली। और 1990s में जो था वो इसको इम्प्लीमेंट कर दिया गया था, 1990 के दशक में इसको इम्प्लीमेंट कर दिया गया था। और खैर उसके बाद तो आपको पता है कि पॉलिटिक्स का एक फेस ही चेंज हो गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। बोलते हैं estimated construction cost of Ayodhya temple is. तो देखो अभी 22 जनवरी को क्या हुआ, 22 जनवरी को जो था ना वो अयोध्या में जो मंदिर बना है उस मंदिर का जो था वो उद्घाटन जो था वो किया गया, या फिर यूँ कहें कि मंदिर का जो था वो प्राण प्रतिष्ठान जो था वो किया गया। तो इसकी कॉस्ट कितनी है, उसका अनुमानित जो लागत है ना वो कितनी है, तो अनुमानित लागत जो इसकी आई है अभी तक वो आई है एक हज़ार आठ सौ करोड़। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। यहाँ से आप बड़े ही इंटरेस्टिंग पॉइंट जो है वो जानेंगे। इसका आर्किटेक्ट स्टाइल तो हमने बहुत पहले जान लिया था कि नगाड़ा आर्किटेक्ट स्टाइल में जो है ये बना है। आपने ये ध्यान रखना है यहाँ पर कि इस मंदिर को जब बनाया गया ना तो इसमें कोई भी आयरन का इस्तेमाल नहीं किया गया, स्टील का इस्तेमाल नहीं किया गया, इसको ना सिर्फ सैंडस्टोन से बनाया गया, ब्रिक बाय ब्रिक जो था वो जोड़कर उसको बनाया गया, ईंटों से ईंटें जोड़कर ही इसको बनाया गया। और ये मंदिर ना कितनी भूमि पर जो है वो फैला हुआ है, 2.7 एकड़ लैंड में जो है वो ये मंदिर का एरिया है। और जो बिल्ट अप स्पेस है जहाँ पर बना हुआ है ये, वो है सतावन हज़ार चार सौ स्क्वायर फीट, ये आपने ध्यान रखना है। एस्टिमेटेड कॉस्ट तो आपने इसकी जान ली कि 1800 करोड़ है, परंतु डोनेशन से जो पैसा कलेक्ट हुआ है वो कितना करोड़ कलेक्ट हुआ था, वो बहुत ज़्यादा था, यानी कि 3500 करोड़ रुपया ना कलेक्शन थी और अभी तक तो 1800 करोड़ रुपया ही जो है वो यहाँ पर खर्च किया गया है। इसमें टोटल नंबर ऑफ फ्लोर जो आते हैं वो तीन फ्लोर जो हैं वो इसमें आते हैं। बारह गेट मंदिर में जो है वो आते हैं। 360 फीट लेंथ जो है वो टेंपल की है, ये भी ध्यान रखना है। और हाइट जो टेंपल की है वो है 161 फीट। देखो ये सारी चीज़ें याद रखना मुश्किल है, परंतु फिर भी सुनना ज़रूरी है इन चीज़ों को। क्या पता कहीं से कुछ क्वेश्चन पूछ लिया जाए। वैसे एक्सपेक्टेड नहीं है कितने डीप में क्वेश्चन पूछा जाएगा क्योंकि यहाँ से बन नहीं सकता, परंतु उसकी कॉस्ट हो गया, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। इसकी कॉस्ट जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट पता चलता है। अगर चीज़ें सुनी हो ना तो exam में कहीं ना कहीं पर काम आ ही जाती हैं वो चीज़ें। तो ये आपने यहाँ से सारी बातें नोट कर ली होंगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या दिया गया है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं पराक्रम दिवस एवरी ईयर ऑब्जर्व्ड ऑन। तो बोलते हैं कि पराक्रम दिवस प्रत्येक वर्ष जो है वो कब मनाया जाता है। देखो हम पराक्रम दिवस की अगर बात करते हैं तो पराक्रम दिवस ना प्रत्येक वर्ष तेईस जनवरी को मनाया जाता है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर। तेईस जनवरी को ये मनाया जाता है। क्यों ये मनाया जाता है पराक्रम दिवस? इस दिन सुभाष चंद्र बोस जी की जो है वो बर्थ एनिवर्सरी जो है वो होती है, ये आपने ध्यान रखना है। पराक्रम दिवस के बारे में मैंने TELEGRAM जो हमारा ग्रुप है वहाँ पर क्विज की फॉर्म में ये दोनों क्वेश्चन जो था वो डाले थे, परंतु इसके बिहाइंड भी आपको चीज़ें पता होनी चाहिए। इनका जन्म जो था वो तेईस जनवरी को हुआ था और 1897 में जो था वो इनका जन्म हुआ था, ये आपने ध्यान रखना है। इन्हें जो था इन्हें जो है वो निक नेम में नेताजी भी कहा जाता है, ये भी ध्यान होना चाहिए। ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी बने थे। फर्स्ट टाइम ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने और 1938 में जो था ये फर्स्ट टाइम जो था वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने थे। और ये सेशन जो था वो कहाँ पर हुआ था? हरिपुरा गुजरात में जो था ये सेशन हुआ था। यहाँ पर जो था ये बने इसके प्रेसिडेंट इंडियन नेशनल कांग्रेस के। दूसरी बार फिर से ये चुने गए 1939 में फिर से चुने गए, परंतु यहाँ पर ना त्रिपुरी के त्रिपुरी में ये सेशन हुआ था जब ये बने थे, परंतु यहाँ पर थोड़ा सा चक्कर चल पड़ा। कहते हैं कि महात्मा गांधी को महात्मा गांधी से इन्होंने परमिशन नहीं ली थी उस टाइम कि हमें जो है प्रेसिडेंट बनना है, और ये प्रेसिडेंट चुन ली चुन भी लिए गए थे। और महारा महात्मा गांधी के द्वारा जिनको खड़ा किया गया था वो वहाँ पर हार गए थे। तो महात्मा गांधी ने कहा था बाद में चलकर कि ये ये उस उनका नाम था सीताराम, इस तरह से नाम था, तो उनकी हार नहीं, ये महात्मा गांधी ने खुद की हार जो था वो उस टाइम बताई थी।
परंतु इनका सेशन ये सक्सेसफुल नहीं रहता है, ये कार्यकाल इनका 1939 का, और 1939 में इन्हें त्याग देना पड़ता है, ये रिज़ाइन करना पड़ता है। रिज़ाइन करने के बाद राजेंद्र प्रसाद जो है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के फिर प्रेसिडेंट चुनकर जो है वो आते हैं। ये आपने बात ध्यान रखनी है। साथ में ही आपने और क्या ध्यान रखना है, इन्हें फादर ऑफ the nation भी जो इन्होंने जो था फादर ऑफ नेशन भी कहा, परंतु महात्मा गांधी को उन्होंने फादर ऑफ नेशन कहा था, ये आपने ज़रूर ध्यान रखना है। इनके द्वारा ये स्लोगन भी दिया गया था जो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी जो है वो दूंगा, ये स्लोगन जो था वो इनके द्वारा दिया गया था। अगर हम बात करते हैं, इन्होंने देखो उस टाइम 1919 की बात है, 1919 की बात है, इन्होंने सिविल सर्विसेज का exam भी उस टाइम निकाल लिया था। ये विवेकानंद की टीचिंग से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे, परंतु बाद में चलकर इन्होंने इंडियन सिविल सर्विसेज से जो था वो रिज़ाइन भी जो था वो दे दिया था। ये भी नोट करना है आपने साथ में ही। साथ में आपने अब क्या बात ध्यान रखनी है कि पराक्रम दिवस सबसे पहली बार कब मनाया गया? बहुत पहले से नहीं मनाया जा रहा है, ये 2021 में जो था वो सबसे पहली बार मनाया गया था। 23 जनवरी 2021 को ये पहली बार मनाया गया था। सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ये घोषणा की गई थी कि इस दिन को हम पराक्रम दिवस के रूप में जो है वो मनाएंगे। और भी बहुत सारी अचीवमेंट्स हैं सुभाष चंद्र बोस जी की, परंतु हमने important one MCQ based questions यहाँ से जान लिए जो बन सकते हैं। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं, what is the new name of Rajpath the iconic avenue of avenue in Delhi. तो बोलते हैं कि नई दिल्ली में जो प्रतिष्ठित मार्ग है राजपथ जिसका नाम है, उसका राजपथ का नाम क्या कर दिया गया है, न्यू नेम इसका क्या है, नया नाम नया नाम इसका क्या रखा गया है राजपथ का। देखो राजपथ का जो नया नाम रखा गया है ना वो कर्तव्य पथ रखा गया है, ये आपने ध्यान रखना है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है, कर्तव्य पथ जो है वो इसका नया नाम रखा गया है। और देखो जो रिपब्लिक डे की परेड होती है ना वो इसी कर्तव्य पथ पर जो है वो होती है, ये भी आपने ध्यान रखना है। अगर हम रिपब्लिक डे की बात करें तो देखो अभी रिपब्लिक डे आ रहा है, और रिपब्लिक डे की क्या बात है, 26 जनवरी को ना जो जो चीफ ने जो चीफ गेस्ट आ रहे हैं इंडिया में, वो कौन आ रहे हैं, वो फ्रांस के प्रेसिडेंट एम्यूल एम्यूल मैक्रॉन जो है वो आ रहे हैं, उनका नाम आपने ध्यान रखना है। साथ में जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अब आगे बनते रहेंगे ना 26 जनवरी से रिलेटेड, दो तीन क्वेश्चन तो हम पढ़ चुके हैं, आगे जो बनेंगे क्वेश्चन ना उनको एक साथ नोट करना तो बहुत ज़्यादा हेल्प आपको मिलेगी रिवीजन के टाइम उस वहाँ से। अभी तो ये हो गया। हाँ, यहाँ से हम कुछ एक इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। क्या फैक्ट जानेंगे? हमारे पास बहुत सारे इंपॉर्टेंट लीडर्स हुए हमारी हिस्ट्री में, उनकी समाधि जहाँ जहाँ पर है, उन जो भी स्थल वहाँ के हैं ना समाधि के, उनको कुछ ना कुछ नाम दिया गया। जैसे कि महात्मा गांधी की समाधि जी को, महात्मा गांधी की समाधि को जो है वो राजघाट कहा जाता है। लाल बहादुर शास्त्री की समाधि को विजय घाट कहा जाता है। चौधरी चरण सिंह प्राइम मिनिस्टर थे, इनकी इनकी जो समाधि है उस उनको जो है वो किसान घाट कहा जाता है, ये आपने ध्यान रखना है। राजीव गांधी की समाधि को जो है वो वीर भूमि कहा जाता है। जवाहरलाल नेहरू जी की समाधि को जो है वो शांति वन कहा जाता है। और इंदिरा गांधी की समाधि को शक्ति स्थल जो है वो कहा जाता है। तो ये बातें आपने ध्यान रखनी है यहाँ पर। हाँ, बी आर अंबेडकर तो रह गए मोस्ट इंपॉर्टेंट जिनके बारे में पूछा जा सकता है, तो चैत्य भूमि उसको कहा जाता है, ये आपने ध्यान रखना है, चैत्य भूमि, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो बन गए। ठीक है जी, तो यहाँ से क्वेश्चन बनेगा तो अब आपको कोई डाउट नहीं रहा, सारे कॉन्सेप्ट हमने यहाँ से भी क्लियर कर लिए।
अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, recently Japan has signed an agreement with which of the following country to purchase Tomahawk missile. तो बोलते हैं कि हाल ही में जापान ने टॉमहॉक मिसाइल खरीदने के लिए जो है वो किस देश के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। देखो हाल ही में जापान के साथ जो है वो एक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं जिसमें बात की गई है टॉमहॉक मिसाइल को खरीदने की। अब देखो टॉमहॉक मिसाइल को खरीदने की बात जापान ने की है यूएसए के साथ, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। यूएसए के साथ ही समझौते पर जो है वो हस्ताक्षर किए गए हैं, ये बात आप नोट कर नोट करें। यहाँ से हम क्या जानेंगे, हम देखो टॉमहॉक मिसाइल के बारे में जो है वो जान लेंगे। टॉमहॉक मिसाइल है, एक मिसाइल नाम से ही पता चल रहा है, परंतु ये कौन सी कंट्री की मिसाइल है, यूएसए की जो है ये मिसाइल है, ये आपने ध्यान रखना है। और अभी इसको जो है वो खरीदने की बात चली हुई है, कौन खरीदेगा इसको, जापान जो है वो इसको खरीद लेगा। और अगर हम कुछ ऐसी मिसाइल्स की बात पढ़ते हैं करते हैं तो एक हमने मिसाइल पढ़ी थी कुछ दिन पहले, खैबर मिसाइल। खैबर मिसाइल जो है वो कौन सी कंट्री की है, तो ये ईरान कंट्री की मिसाइल जो है वो आती है, ये ईरान कंट्री की मिसाइल है। इंडिया की भी कुछ मिसाइल्स हमारे पास हैं, जैसे कि प्रलय मिसाइल हो गया, ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, सरफेस से सरफेस के ऊपर वॉर करने वाली ये मिसाइल है, ये आपने ध्यान रखना है। और अगर हम मिसाइल्स के बारे में जानें, जैसे कि अग्नि मिसाइल हो गया, अग्नि भी एक इंपॉर्टेंट मिसाइल है। अग्नि जो आती है ना मिसाइल, ये एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल आती है। और इसी तरह हमारे पास पृथ्वी मिसाइल है जो कि सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। हमारे पास आकाश मिसाइल है जो सरफेस टू एयर मिसाइल है, ये आपने ध्यान रखना है। तो ये हमने मिसाइल सिस्टम जान लिए जो इंडिया के पास जो है वो है, और इंडिया की का पावर को जो है वो काफ़ी मजबूत जो है वो यहाँ से ये करते हैं, जो कि इंडिया की सिक्योरिटी को जो है वो चीज़ें इंश्योर फिर करती हैं। तो ये हमने मिसाइल्स के बारे में क्लियर किया है यहाँ से। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। यहाँ पर बोलते हैं recently Chang six mission in news is associated with which country. तो बोलते हैं कि हाल ही में खबरों में रहा चाइंग छः मिशन है, ये किस देश से संबंधित है, चाइंग छः मिशन। तो चाइंग छः मिशन जो है ये किस देश से संबंधित है, ये मिशन जो है वो संबंधित है चाइना से। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अब देखो चांग सिक्स मिशन है क्या, ये आपको पता होना चाहिए। चांग सिक्स मिशन की बात करेंगे हम यहाँ पर कि ये मिशन जो है वो चाइना ने है, परंतु भेजा कहाँ पर है। चाइना ने इस मिशन को जो है वो 2024 के फर्स्ट हाफ में ही लॉन्च करने की बात कही है और ये एक रोबोटिक लूनर एक्सप्लोरेशन मिशन होगा, यानी कि चंद्रमा के ऊपर जो है वो इसको भेजा जाएगा चांग सिक्स मिशन को। तो चांग सिक्स जब नाम आया तो इससे पहले मतलब पांच इस तरह के मिशन जो है वो रह चुके होंगे, ये क्लियर आप यहाँ से कर लें बात। और इसी तरह देखो अभी हमने अलग अलग कंट्रीज़ के ना चाइना के ऊपर जो चांद के ऊपर मिशन गए थे वो हमने पढ़े थे, जैसे कि कौन कौन से मिशन अभी तक हम पढ़ चुके हैं। एक तो चंद्रयान थ्री हमारा हो गया, हमने ल्यूना मिशन भी पढ़ा था, एक ल्यूना मिशन फेल हो गया था चंद्रयान के, जिस टाइम हमारा चंद्रयान लॉन्च हुआ था उसी टाइम ये भी लॉन्च हुआ था। तो ल्यूना 25 मिशन करके जो है ये रशिया का मिशन है, ये आपने ध्यान रखना है कि ये रशिया का जो है वो एक इम्पॉर्टेंट मिशन है। और साथ में ही अभी जापान की जो स्पेस एजेंसी है ना जाक्सा, उसके द्वारा भी जो है वो क्या किया गया है, चंद्रमा के ऊपर अपना एक मिशन जो है वो भेजा गया है। Smart lander for investigating moon, SLIM करके उसको नाम दिया गया है, S L I M, smart lander for investigating moon, ये जो है वो नाम दिया गया है। और देखो इंडिया के बाद जापान जो है वो फिफ्थ ऐसी कंट्री बन गई है अब जिसने यहाँ पर मिशन जो है वो भेजा है, तो ये आपने ध्यान रखना है। परंतु देखो यहाँ पर क्या हुआ ना, जब जापान का ये जाक्सा मिशन यहाँ पर गया तो ये सॉफ्टली अभी लैंड तो कर गया है, परंतु इन्होंने ना क्या किया था, इन्होंने पूरा स्नाइपर सॉफ्ट रखा था अपना एक तरह से कि हम एग्जैक्टली ना उसी जगह जो है वो लॉन्च करेंगे मून पर, एक स्पेसिफिक स्पेस जो था वो रखा गया था। अदरवाइज़ तो ऐसा होता है जैसे मिशन किसी भी कंट्री का जाता है, जैसे इंडिया का मिशन गया था ना, तो ये बहुत लंबा दायरा रख दिया गया, परंतु इन्होंने ना एक छोटा सा दायरा रखा था कि यहीं पर जो है वो मिशन जो है ये लैंड करेगा। इस बात की कन्फर्मेशन अभी तक नहीं हुई है कि ये वो ये मतलब एग्जैक्टली वहीं पर लैंड किया है जहाँ पर उन्होंने सोचा था या कहीं और पर किया है। उसके लिए शायद एक महीना भी लग जाएगा, ये जापान की एजेंसी कहती है। बीच में इसके सोलर पैनल भी जो था वो काम करना बंद कर गए थे, फिर बैटरी के द्वारा ही जो था वो उसको काम चलाना पड़ा था, जो बैटरी बैकअप इसके पास था। अभी देखते हैं कि इसके बारे में और क्या न्यूज़ आती है जापान का जो स्लिम मिशन है उसके बारे में। तो परंतु हमने जान लिए, चाइना का जान लिया हमने, जापान का जान लिया, रशिया का जान लिया हमने। अगर हम इंडिया के चंद्रयान थ्री की बात करते हैं तो देखो चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया गया था जुलाई महीने में, चौदह तारीख को जो था वो लॉन्च किया गया था, वो बात आपको याद है। अगला क्वेश्चन देखें बोस जी से है, बोलते हैं who was awarded the Subhash Chandra Bose disaster management 2024 in institutional category. तो बोलते हैं कि 2024 का जो संस्था संस्थागत श्रेणी में जो सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार दिया गया है उससे किसको सम्मानित जो है वो किया गया है। तो ये अवार्ड कब दिया गया? ये अवार्ड उसी दौरान जो था वो दिया गया जब जब ये पराक्रम दिवस यहाँ पर मनाया गया। तो ये दिया गया है सिक्सटी पैरासूट फील्ड हॉस्पिटल जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है, उसको ये दिया गया। ऑप्शन बी सही आंसर हो गया। अब क्यों इसको दिया गया है, क्या पूरी बात है वो जानेंगे तो आपको बड़ा इंटरेस्टिंग लगेगा। पहले तो देखें कि 2024 के लिए जो है वो सिक्सटी पैरासूट फील्ड हॉस्पिटल जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है उसको इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में जो है ये दिया गया है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन 2024 का पुरस्कार, ये आपने ध्यान रखना है। ये जो sixty parachute field hospital Uttar Pradesh का है ना, 1942 में स्टेबलाइज किया गया था, तो ये बात ज़रूर ध्यान रखें कभी इसको स्टेबलाइज किया गया था। अब देखो इसने क्या किया है, इसने मेडिकल असिस्टेंस टाइम टाइम पर प्रोवाइड करवाई है। जब उत्तराखंड में फ्लड आया था 2013 में, तब भी इसने वहां पर जाकर सहायता की थी। नेपाल का जो अर्थक्वेक था जहां पर ऑपरेशन मैत्री करके लॉन्च किया गया था, तो 2015 में वहां पर ये हेल्प करता है। इंडोनेशिया में सुनामी आती है और सुनामी में ऑपरेशन समुद्र मैत्री चलाया जाता है, 2018 में चलाया जाता है। और रिसेंटली जो अभी 7.8 मैग्नीट्यूड का जो अर्थक्वेक जो आया था ना टर्की और सीरिया में फरवरी 2023 में, उस दौरान भी जो था वो इन्होंने काफ़ी हेल्प वहाँ पर जाकर की थी। इन्होंने जो है वो 99 मेंबर टीम स्टेबलाइज की अपनी और इन्होंने लेवल टू मेडिसिन फैसिलिटी जो था वो टर्की में प्रोवाइड करवाई जाकर और इन्होंने स्कूल्स में हॉस्पिटल बना के थर्टी बेड हॉस्पिटल बना के वहाँ पर इंस्टेड ऑफ लैंग्वेज बैरियर जो था वो इन्होंने जाकर वहाँ पर काफ़ी हेल्प वहाँ पर की। अगला क्वेश्चन भी देखो इंपॉर्टेंट है, बोलते हैं Uttar Pradesh foundation day every year observed on. तो उत्तर प्रदेश का जो फाउंडेशन डे है वो प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो उत्तर प्रदेश का फाउंडेशन डे प्रत्येक वर्ष 24 जनवरी को जो है वो मनाया जाता है। ऑप्शन सी सही आंसर है। अभी देखो ये डे मनाया गया 23 जनवरी आपने पढ़ लिया, अब 24 जनवरी आप पढ़ रहे हैं। 23 जनवरी को आपने पराक्रम दिवस पढ़ा था, 24 जनवरी को आप उत्तर प्रदेश का ये डे पढ़ रहे हैं। उत्तर प्रदेश की स्थापना जब हुई थी ना, फाउंडेशन डे का मनाया जाता है, तो जनवरी 24 की ये बात है, ये मनाया जाता है। तो अभी बहुत सारे लीडर्स ने उत्तर प्रदेश को कॉन्ग्रेचुलेट किया इसके लिए। और मंदिर जब जब से अयोध्या मंदिर जो है वो इनॉग्रेट हुआ है और अयोध्या मंदिर बना है, तो उत्तर प्रदेश में देखो उत्तर प्रदेश की इंपॉर्टेंस और भी ज़्यादा हो गई। ये सबसे बड़ा स्टेट आता है और इलेक्शन आ रहे हैं तो इसकी इंपॉर्टेंस और भी ज़्यादा हो गई। यहाँ पर देखो कितनी सीट्स आती हैं विधानसभा की, 403 सीट्स जो हैं वो विधानसभा की यहाँ पर आती हैं। हमने कहा कि सबसे बड़ा स्टेट जो है ये आता है, लोकसभा की भी सबसे ज़्यादा सीटें जो हैं वो इंडिया में कहीं से आती हैं तो वो उत्तर प्रदेश से ही जो है वो आती हैं। कितने मेंबर यहाँ पर हैं, कितने में एमपी की सीटें यहाँ पर हैं, जो लोकसभा की सीटें हैं उनकी बात हो रही है, तो लगभग 80 के करीब सीटें जो हैं वो यहाँ पर उत्तर प्रदेश से ही जो है वो अकेला और अकेला आती हैं, ये आपने ध्यान रखना है। तो उत्तर प्रदेश की कितनी इंपॉर्टेंस है अब इलेक्शंस में वो भी आपको पता चल गया, तो उत्तर प्रदेश से क्वेश्चन बन सकता है। अब हम जानते हैं थोड़ा सा और डिटेल में। अब देखो उत्तर प्रदेश की स्थापना जो था वो हुई कब थी एग्जैक्टली, तो 24 जनवरी 1950 को जो था वो उत्तर प्रदेश की स्थापना जो था वो हुई थी। परंतु जब इसकी स्थापना हुई थी ना तो इसको उत्तर प्रदेश नहीं कहा जाता था, इसको यूनाइटेड प्रोविंस जो था वो कहा जाता था। परंतु बाद में चलकर इसको उत्तर प्रदेश का नाम जो था वो दिया गया। अब इसको उत्तर प्रदेश का नाम दिया गया तो बहुत बड़ा स्टेट ये एक था। यहाँ से बाद में चलकर कुछ स्टेट भी निकलते हैं, जैसे कि उत्तराखंड जो है वो उत्तर प्रदेश से ही जो है वो निकलता है। उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से निकलता है, ये आपने ध्यान रखना है। और कौन से ईयर की ये बात है और उत्तराखंड कौन से नंबर का स्टेट बना था। उत्तराखंड 27 नंबर का स्टेट जो था वो बना था, जो उत्तर प्रदेश से जो था वो निकला था। और ये बात कौन से ईयर की है, वर्ष 2000 की बात है। 2000 की बात है जब ये उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से होकर जो है वो निकलता है। पहले तो सिर्फ यूनाइटेड प्रोविंस ही एक स्टेट हुआ करता था, फिर इसको उत्तर प्रदेश नाम दिया गया। अब इसको उत्तर प्रदेश नाम दे दिया गया तो उत्तर प्रदेश नाम देने के बाद 2000 में ज़रूरत पड़ी कि एक अलग से और स्टेट होना चाहिए, तो उत्तर प्रदेश से ही उत्तराखंड को जो था वो फिर निकाला गया और ट्वेंटी सेवन्थ नंबर का स्टेट जो था वो उत्तराखंड फिर बना था। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं which of the following has become the first union territory in country to implement the Pradhan Mantri Vishwakarma Yojana. तो बोलते हैं कि निम्नलिखित में से प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना को लागू करने वाला देश का पहला जो केंद्र शासित प्रदेश बना है वो कौन सा बना है।
पहली जो यूनियन टेरिटरी यानी कि केंद्र शासित प्रदेश बना है ना इस प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना को लॉन्च लॉन्च करने वाला या फिर इम्प्लीमेंट करने वाला कहेंगे हम, इम्प्लीमेंट करने वाला वो है जम्मू कश्मीर। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। अब ये पीएम विश्वकर्मा योजना है क्या, ये पता होना चाहिए। देखो पीएम विश्वकर्मा योजना जो है एक स्कीम लॉन्च की गई है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के तहत ये लॉन्च की गई है। इसमें क्या होगा, इसमें जो है वो स्किल ट्रेनिंग के लिए इंसेंटिव दिया जाएगा। जो जो स्पेसिफिक ट्रेड में छोटे छोटे लोग जुड़े हुए हैं, दुकानदार जुड़े हुए हैं, उनको जो है वो यहाँ पर स्किल दिया जाएगा। लिंकेज सपोर्ट मिलेगी मार्केट में, डिजिटल ट्रांजैक्शन आर्टिशंस को मिलेगी, क्राफ्ट पर्सन पीपल्स को यहाँ पर कवर किया जाएगा। फाइव ईयर के लिए इसको चलाया गया है, तो ये दो हज़ार तेईस चौबीस से लेकर चलेगी और दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक जो है ये चलेगी। ये आपने ध्यान रखना है, दो हज़ार तेईस चौबीस से दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक जो है ये चलेगी। और साथ में ही इसमें कहा गया है ट्रेनिंग देने के लिए कि इसमें क्या किया जाएगा, क्राफ्ट्समैन को जो है वो स्किल अपग्रेडेशन की की जाएगी, उनको एडवांस ट्रेनिंग दी जाएगी। इसमें टूल किट इंसेंटिव भी रखा गया है, मतलब टूल किट परचेज करने के लिए इंसेंटिव रखा गया है जो कि पंद्रह हज़ार रुपया जो है वो सरकार के द्वारा रखा गया है। जो बेनिफिशरीज होंगे, जो फ़ायदा लेंगे, ट्रेनिंग लेंगे प्रोग्राम्स में, उनको भी जो है वो इंसेंटिव यहाँ पर देने की बात कही गई है। पाँच सौ रुपये के करीब जो है वो बात कही गई है कि इतना इंसेंटिव जो है वो उनको दिया जाएगा। इसके लिए जो फाइनेंशियल एलोकेशन की गई है ना स्कीम के लिए, वो लगभग तेरह हज़ार करोड़ जो है वो की गई है, ये आपने ध्यान रखना है। और ये लॉन्च कब की गई थी, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सेवेंटी थर्ड बर्थडे जब जब था ना, तब इसको लॉन्च किया गया था। ये भी ध्यान रखें कि सेवेंटी थर्ड बर्थडे जो जब इनका था ना, सेवनटीन सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को, तब इसको जो था वो लॉन्च किया गया था। दो लाख रुपए तक का लोन यहाँ पर मिल जाएगा और पाँच परसेंट की इंटरेस्ट रेट में जो है ये दो फेसेस में जो है वो लोन मिलेगा। सिंपल शब्दों में पूछा जाए कि कवर किसको किया जाएगा इस योजना के तहत, जो आर्टिस्ट होंगे उनको और जो क्राफ्ट्समैन होंगे उनको यहाँ पर कवर कवर जो है वो किया जाएगा। तो ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, देखिए यहाँ पर अगले क्वेश्चन में बोलते हैं यहाँ पर recently Emoinu Irtapa festival observed in which of the following state. तो ये इमोइनु इर्तपा फेस्टिवल अभी ऑब्जर्व किया गया है, कहाँ पर किया गया है, तो ये देखो ऑब्जर्व किया गया है मणिपुर में। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। इसको जो है इस फास्ट फेस्टिवल को जो है ना न्यू ईयर फेस्टिवल के रूप में भी ऑब्जर्व किया जाता है। यहाँ की जो जेलिरोंग कम्युनिटी है उसके उसके द्वारा, ये आपने ध्यान रखना है। देखो फेस्टिवल फेयर्स हो गए, उनके बारे में क्वेश्चन अगर बने ना exam में तो वो आपको साथ साथ में नोट करने होते हैं। जैसे कि हम पहले कौन कौन से इंपॉर्टेंट फेस्टिवल जो है वो पढ़ चुके हैं। इससे पहले देखो हम पढ़ चुके हैं जालीकाटू फेस्टिवल, परंतु उससे भी पहले अगर आप पीजीटी के exam की तैयारी कर रहे हैं तो PGT PAPER 1 की TEST SERIES का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्प आपकी होगी, जैसे कि पहले भी होती रही है।
और देखो पीजीटी की टेस्ट सीरीज का फंडा ये है ना कि नेगेटिव मार्किंग से अगर आपको डील करना है तो प्रैक्टिस होनी चाहिए। तो PGT PAPER 1 में ये काफ़ी हेल्प आपकी करेगी, आपको पता चल जाएगा कि आपकी कमियां क्या हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में लिंक दिया गया है। अभी हम बात कर रहे हैं जालीकाटू की। जालीकाटू क्या है? जालीकाटू एक फेस्टिवल है जो कहाँ पर मनाया जाता है? तमिलनाडु में जो है वो मनाया जाता है। जालीकाटू के साथ साथ ही पोंगल फेस्टिवल की भी हमने बात की थी, इसी उत्तीर्ण सीरीज में ही बात की गई है पोंगल की भी। तो पोंगल फेस्टिवल कहाँ पर मनाया जाता है? पोंगल फेस्टिवल मनाया जाता है तमिलनाडु में, ये आप ध्यान रखें। ये दोनों इंपॉर्टेंट फेस्टिवल हो गए। कहाँ कहाँ पर ये मनाए जाते हैं? दोनों के दोनों तमिलनाडु में जो है वो मनाए जाते हैं। अब देखो इंडिया के अलग अलग स्टेट्स में जो है वो अलग अलग फेस्टिवल मनाए जाते हैं, जैसे कि बिहू फेस्टिवल असम में जो है वो मनाया जाता है। आपने ध्यान रखना है काइट फेस्टिवल भी मनाया जाता है, गुजरात में जो है ये मनाया जाता है मुख्य रूप से। मोधेरा फेस्टिवल मनाया जाता है, मोधेरा फेस्टिवल ये भी जो है वो गुजरात में मुख्य रूप से जो है वो मनाया जाता है। सूरजकुंड क्राफ्ट मेला होता है, तो सूरजकुंड क्राफ्ट मेला जो है वो हरियाणा में जो है वो होता है। खजुराहो फेस्टिवल होता है, वो मध्य प्रदेश में जो है वो होता है। कोणार्क फेस्टिवल होता है, ये उड़ीसा में जो है वो होता है कोणार्क फेस्टिवल, ये आपने ध्यान रखना है। ओणम फेस्टिवल भी होता है, तो ओणम फेस्टिवल देखो कहाँ पर मनाया जाता है, ये केरला का जो है एक इम्पॉर्टेंट फेस्टिवल जो है वो आ जाता है, ये आपने ध्यान रखना है। एक डिजर्ट फेस्टिवल मनाया जाता है, जो डिजर्ट रेगिस्तान है वैसा फेस्टिवल मनाया जाता है, तो ये ऑब्वियसली राजस्थान में ही मनाया जाता है। और कुंभ का मेला लगता है, कुंभ का मेला उत्तर प्रदेश में जो है वो लगता है। अब देखो दुर्गा पूजा भी जो है वो स्टेट्स में की जाती है, परंतु वेस्ट बंगाल की जो दुर्गा पूजा है ना उसको यूनेस्को की जो कल्चरल, यूनेस्को की जो इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्ट है ना उसमें इसको शामिल किया जा चुका है। और 2021 की ये बात है, 2021 की बात है कि यूनेस्को ने कोलकाता की जो दुर्गा पूजा थी ना उसको जो था वो अपनी इस लिस्ट में जो था वो शामिल किया था। तो पूछा जाए कौन से स्टेट की दुर्गा पूजा है वो भी पता चल गया, और भी बहुत सारे फेस्टिवल्स कवर हो गए यहाँ से। अभी देखिए ALLIED SERVICES की आपके पास एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, अलाइड जैसी जॉब और पीजीटी जैसी जॉब, ये बड़े ही रेयर चांसेस हैं कि दोनों का मौका मिले। तो पीजीटी का तो आपको पता चल गया है, ALLIED SERVICES की टेस्ट सीरीज़ भी हमने लॉन्च कर रखी है। ALLIED SERVICES की टेस्ट सीरीज़ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप उसको जो है वो अवेल कर सकते हैं। और बहुत ज़्यादा हेल्प आपकी ALLIED SERVICES की टेस्ट सीरीज़ से होगी, आपको प्रैक्टिस आपकी वहाँ से हो जाएगी, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, बहुत चीज़ें हैं होंगी जो टेस्ट सीरीज से छोटी छोटी चीज़ें होती हैं। और लगभग 50% डिस्काउंट पर अभी है ALLIED SERVICES की टेस्ट सीरीज, तो आप अवेल कर सकते हैं। क्वेश्चन देखिए आप जी, बोलते हैं नाइनटीन्थ नाम नाम summit set to begin in which of the following state. ये जो नाम है ना ये है नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, ये आपने ध्यान रखना है, ये नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जो है वो है। तो बोलते हैं ये नाम मूवमेंट जो है ना ये बोलते हैं कौन सी सिटी में लॉन्च की गई है, अ, कौन सी सिटी में ये होगी, नाइनटीन्थ नंबर की जो नाम समिट है। तो अभी तो हो गई है ये, आपने कमेंट करके बताना है कहाँ पर हुई। इससे लास्ट एडिशन में हम डिटेल से पढ़ चुके हैं। TELEGRAM पर अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करें, आपको हमारा TELEGRAM चैनल जो है वो मिल जाएगा। TELEGRAM पर इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स, नोटिफिकेशन, हर एक चीज़ मिल जाती है जो आपके exam में हेल्प करती है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.